आप SDM हैर, बहुत ज़्यादा कभी कबार हमारे रिष्टेदारी में भी हमसे सला मस्वीरन नहीं हो पाता है, जल्दी वाधी में भाय हो जाते हैं आपके मामा की लड़की का भिवाय है आप बहुत व्यस्त है नौता सब छिप गए बरात भी आचुकी है अब आप टॉक में तो हैं नहीं है, लेकिन बरात भूंदी आई हुई है क्योंकि मामा जी वही है आज इस्तिती ऐसी बदल गई थी कि आप कलेक्टर के साथ कुछ गटनाए थी बाड तूफान में रहते हैं, कभी कभी SDM नहीं हो पाते हैं सामाज एक सरोकारम है लेकिन अच्छानक आपको एक सूचन आई और कलेक्टर साब ने आपको सुने की बाल विवाय हो रहा है आप पहुंचे आप निकल यह रास्ता में बताऊंगा उन्होंने रास्ता बताया था पहुंचे पहुंचे आप खुद वहीं पहुंच गए जहां पी मामा जी की बेटी का विवाय हो रहा था छे फेरे पढ़ चुके हैं सानातर निदू दरम में साथ फेरे माने जाते हैं क्या डिसीजन लोगे इस पहले तो सर में मामा जी को समझाँगा और शादी करनी तो आप पांसाल बात कर लेना इनसे करनी तो पांसाल बात कर लेना यह जाता है तो फेरे भी पढ़ना निवारी है प्रतिष्ठा का सवाल है बच्चा हमको मैं दो चीज़े करूंगा सबसे पहले सबको जो मेरे मामी पापा है या मामा है मामी है जो भी और उनके घर में बुजूर्ग है उनको लेके मैं समझूंगा एक बार कि यह कानून के खिलाफ है ऐसा नहीं होना चाहिए गलस चीज़ पर फेर नहीं पड़ेंगे तो हम दूबार करेंगे नहीं और तेल चंड गया आप इस बात को मानते हो कि लड़की के जो तेल चंड जाता है फिर उसकी दूसरी साधी की संभावना कम हो जाती है तो साही दूसरी साथी तो हो भी जाए लेकिन सर यहां पर जो जिंदिकी एक एक बार चली जाएगी इस तरह साधी हो जाएगी तो बड़ा इश्यू क्रियेट हो जाएगा मुझे लगता है मैं एक बार समझानी कोशिश करेंगा अगर नहीं समझते हैं तो बिलकुल जो मैं परशाशन के अधार पर जो एक्शन लिया जा सकता हूं आप है और मैं बिलक सकती है तो हुआ है तो बिलकुल ओता मैस ऑने टतैन्द मुझे यगता है।